अब जो खबर सामने आ रही वो ANDHERI पश्चिम की है, जिसने एक बहुत बड़े मामले का उजागर किया है, खुलासा किया है। ऑनलाइन ठगी का मामला एक्सपोज हुआ है। पुलिस ने इंटरनेट पर Courier कंपनी का जाल फैलाकर ऑनलाइन ठगी करने वाले जामताड़ा गैंग के तीन सदस्यों को गिरफ्तार किया है। खास बात यह है कि झारखंड की जामताड़ा गैंग ऑनलाइन अपराध को अंजाम देने में बेहद मशहूर है, लेकिन पुलिस की बढ़ती सक्रियता से ये गैंग अब महानगरों में अपना डेरा डाल रहा है। इससे पहले इस गैंग के सदस्य किराए के मकान में रहकर Courier, बीमा और बिजली विभाग के कर्मचारी बनकर ठगी की वारदात को बखूबी अंजाम देते थे। दरअसल MUMBAI उपनगर के ओशिवरा में Courier कंपनी का प्रतिनिधि बनकर इस गिरोह ने साइबर ठगी की वारदात को अंजाम दिया था, जिसकी जांच Oshiwara Police की साइबर सेल कर रही थी। पुलिस ने Bank Details और Mobile location की एक एक कड़ी को जोड़कर इस गैंग के तीन आरोपियों को सांताक्रूज इलाके से गिरफ्तार कर लिया। आरोपी जामताड़ा के रहने वाले हैं, जो झारखंड में हैं। इनके खिलाफ पहले से कई मामले दर्ज हैं। वहीं इस मामले में Oshiwara Police स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक मनोहर धनावड़े ने बताया कि ओशिवरा निवासी एक पीड़ित महिला ने ऑनलाइन ठगी होने की शिकायत पुलिस स्टेशन में दर्ज कराई थी। शिकायतकर्ता ने बताया कि उसका सामान Courier से आने वाला था, लेकिन समय पर वो, पर वो नहीं पहुंचा। उसके बाद महिला ने गूगल में Courier कंपनी का नंबर सर्च किया और फिर पूछताछ की। इंटरनेट पर आरोपियों ने एक वेब पेज बना रखा था, जिसमें यह दिखाया गया है कि ये पेज Courier संबंधित हेल्पलाइन का कार्य करता है। इसके बाद ठग गिरोह ने युवती को अपने झांसे में लेते हुए सामान डिलीवरी नहीं होने की बात कहकर युवती के मोबाइल पर एक लिंक भेजा और उसमें पाँच रुपये भरकर जानकारी देने को कहा। इसके बाद आरोपी के दो अकाउंट से एक लाख चौरानवे रुपये उड़ा लिए गए, यानी शिकायतकर्ता भी दंग रह गई। ठगी का शिकार होने के बाद युवती ने इसकी शिकायत Oshiwara Police स्टेशन में दर्ज कराई। इसके बाद साइबर सेल की टीम जांच में जुटी। साइबर सेल के अधिकारी ने मोबाइल नंबर और बैंक खातों के आधार पर गिरोह के ठिकाने का दबिश देकर साइबर जालसाजी करने वाले तीन आरोपियों को धर दबोचा। पुलिस की पूछताछ में आरोपियों ने ऑनलाइन ठगी करने का गुनाह कबूल कर लिया है। आरोपियों के कब्जे से उनतीस डेबिट कार्ड, सात मोबाइल फोन, चौदह एयरटेल जियो कंपनी के सिम और विभिन्न बैंक के पासबुक और चेकबुक बरामद किए हैं। पुलिस ने बताया कि आरोपी जामताड़ा के रहने वाले हैं। इनके खिलाफ झारखंड में तीन मामले पहले से ही दर्ज हैं। केंद्र सरकार और राज्य सरकार की पुलिस एजेंसियों की जांच से इन लोगों ने अपना ठिकाना बदल दिया था। ये गैंग कथित रूप से आर्थिक राजधानी MUMBAI और देश की राजधानी दिल्ली सहित अन्य शहरों से भी लगातार अपने वारदात को अंजाम देने का काम किया है।